हेलो फ्रेंड्स नमस्ते दोस्तों आज की इस वीडियो में इटका कमपनी द्वारा बनाई जाने वाली जीरो डाल SP टैबलेट के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तों जीरो डाल SP टैबलेट तीन दवाओं का कॉम्पोजीशन होता है एसिकलो फेनेक, सेराटियो पेप्टी डियस और पेरासिटामाल दोस्तों एसिकलो फेनेक का काम दर्द को कम करना होता है और सेराटियो पेप्टी डियस जो की एक एंज्याइम होता है जो सूजन को कम करता है और पेरसितमाल एक एंटिपायरिटिक मेडिसिन है जो बुखार को कम करती है तो चलिए दोस्तो अब जिरोडाल SP टैबलेट के इस्तेमाल के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तो जिरोडाल SP का इस्तेमाल आम तोर पर मास्पेसियों में दर्दोना पीरियड में दर्द होना, कान के इंफेक्शन में, हड्डियों में दर्द होना, गले में खरास होना, जोडों में दर्द होना, दातों में दर्द होना, सिर में दर्द होना, बुखार होना, सूजन होना, आधि समस्याओं में ली जाती है दोस्तो जीरोडार SP टेबलेत भोजन के बाद एक टेबलेट ले सकते हैं और अगर अधिक ज़्यायदा ज़रुस एð तो आप उगा एको में साम करके ले spec सकते हैं दोस्तों आब हम विजयोडाल SP टैबलेट के कुछ साइड़ एफेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों जैसे कि जीड़ाल 10वी टैबलेट के कुछ निम्न साइड एफेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं जैसे कब जो होना खटी डखार आना भूक में कमी आना पेट में दर्ड होना जी पमिशिलाना उल्टी आना चक्कर आना दस्त होना खुजले होना पेलिया हो जाना इसकिन पर दाने होना सांस लेमने में परसानी भी हो सकती है दोस्तों इस परकार के कुछ समस्या हो सकती है अगर इस परकार के कोई समस्या होती है तो आप अपने डॉक्टर से संपर्ख करें अब हम जीरो डाल एस्पी टेबलेट के कुछ साधानीओं के बाद कर लेते हैं जीरो डाल एस्पी टेबलेट जैसा कि आप लोग जानते हैं यह तीन दवाओं का कॉंपोजीशन होता है अगर इन तीनों मेडिसिन में से किसी भी मेडिसिन से आपको कोई रियक्षन या विजिना करें और अगर आप कोई भी लेडिज प्रेगनेंट हो या प्रेगनेंट उन्हें का प्लान बना रही है तो भी इस मेडिसिन का उप्योग ना करें और अगर अन्य कोई भी पीमारी आपको हो तो भी यह दवा ना ले इस दवा को लेने से पहले एक बार डाक्टर को स